हेलो दोस्तों, Devbhoomi Education Point पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। जैसे कि हमने कल वीडियो बनाया था, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग ने एक नई विज्ञापन भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया है। तो उसमें कल उसने एक ब्रीफ जो विज्ञप्ति होती है जारी की थी, आप फाइनल नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी हो गया है। तो दोस्तों आज 16 दिसंबर है, तो सितंबर है, 16 सितंबर से आप 6 अक्टूबर तक इस फॉर्म को भर सकते हैं और फीस जमा करने की भी डेट 16 सितंबर अक्टूबर 6 अक्टूबर है। तो यहाँ पर औषधि निरीक्षण के लिए ये है, ग्रेड टू की ये भर्ती है। इसमें सबसे मुख्य ये है कि क्वालिफिकेशन क्या मांगी जाएगी। तो फटाफट से हम जो है पदों का विवरण और क्वालिफिकेशन देख लेते हैं, क्योंकि बाकी की चीज़ें तो सेम रहती हैं जो जो है बाकी की परीक्षाओं में रहती हैं, ठीक है, वो सभी चीज़ बताने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। जो मुख्य पार्ट है उस पर बात करते हैं। देखिए, ये पदनाम औषधि निरीक्षक ग्रेड टू समूह ग के अंतर्गत ये भर्ती आती है, तो इसका जो है होने वाला है। तो यहाँ पर कुल पदों की संख्या उन्नीस है। वेतनमान आप देख सकते हैं यहाँ पर चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर के एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक रहता है और लेवल सात की ये नौकरी रहने वाली है आपकी, ठीक है। ये स्थायी होता है, राजपत्रित, ठीक है, पेंशन स्कीम, अंशदायी पेंशन योजना, नई एनपीएस इसमें भी चलेगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं अनिवार्य शैक्षिक अर्हता की। तो सबसे महत्वपूर्ण यही हो जाता है दोस्तों, अगर आपने ऐसा व्यक्ति जो भेषज विज्ञान, ठीक है, और भेषज निर्माण विज्ञान या नैदानिक भेषज विज्ञान या सूक्ष्म जैविक विशेषता सहित चिकित्सा विज्ञान में भारत के, देखिए अब यहाँ पर आप भेषज में कंफ्यूज हो गए होंगे, जिन लोगों ने किया है उनको तो खैर पता होगा, बाकी लोगों को बता दूं दोस्तों, who person who has a, ठीक है, person who has a degree in pharmacy, ठीक है, जिसने फार्मेसी कर रखी है या फिर फार्मास्यूटिकल साइंसेज में, ठीक है, फार्मास्यूटिकल साइंसेज या medicine with specialisation in clinical pharmacology, ठीक है, फार्माकोलॉजी, तो यहाँ पर देख पा रहे होंगे आप फार्मेसी वगैरह से जिसने, या microbiology from a university establish in India by law, तो ये मेडिकल क्षेत्र में जिन लोगों ने फार्मेसी वगैरह कर रखा है, बी फार्मा वगैरह कर रखा है, माइक्रोबायोलॉजी से कोर्स कर रखा है, ठीक है, उन लोगों के लिए ये फॉर्म है। अधिमानी अर्हता में हमेशा वही रहता है, कम से कम सेना में दो वर्ष की आपकी सेवा होनी चाहिए, बी प्रमाण पत्र, सी प्रमाण पत्र वगैरह आपके पास एनसीसी का है तो भी आप कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट आ जाता है आयु सीमा, तो 21 वर्ष इसमें जो है मिनिमम आयु है और 42 वर्ष इसमें मैक्सिमम आयु रखी गई है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। उसके अलावा इसमें पदों का विवरण देखें तो जैसे कि हमने कल बात की थी, इसमें टोटल 19 पद हैं, जिसमें से जो जनरल के अनारक्षित के हैं वो 14 पद हैं दोस्तों, इसमें तीन महिलाओं के लिए हैं, अनुसूचित जाति एससी के लिए दो, एक इसमें से महिला के लिए है, अनुसूचित जनजाति के लिए कोई पद यहाँ पर को नहीं है, पिछड़ा वर्ग के लिए, ठीक है, अन्य ओबीसी के लिए दो पद है जिसमें से एक महिला के लिए है, और आर्थिक रूप से कमजोर ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पर एक पद है जो केवल जो है ओपन में है, महिला के लिए नहीं है। तो कुल मिला के उन्नीस पद हैं जिसमें से पाँच पद महिलाओं के लिए आरक्षित हैं, ठीक है। बाकी यहाँ पर देखेंगे आप कोई किसी के लिए नहीं है। चलिए बात करते हैं पदों का विवरण हो गया साथियों। इंपॉर्टेंट चीज़ें यहाँ पर आयु की गणना एक जुलाई 2023 को होती है, वो आपको पता ही है। अधिकतम आयु सीमा में छूट जैसे कि बाकी परीक्षाओं में दी जाती है वही रहने वाली है, जैसे कि आपको पता ही है। इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें हम फटाफट से देख लेते हैं, ठीक है। अनिवार्य अर्हता वगैरह मैंने आपको बता ही दी है। देखिए शुल्क में आप अनारक्षित के लिए जनरल के लिए यहाँ पर देखेंगे आप डेढ़ सौ रुपये शुल्क है, लेकिन इसमें टैक्स वगैरह मिला करके ये हो जाता है एक सौ बहत्तर रुपये मतलब तीस पैसा। अनुसूचित जाति के लिए यहाँ पर देखेंगे आप जो है बयासी रुपये तीस पैसा और अनुसूचित जनजाति के लिए बयासी रुपये तीस पैसा, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए एक सौ बहत्तर रुपये तीस पैसा, ठीक है। और आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग जो है उसके लिए भी एक सौ बहत्तर दशमलव तीस रुपया। राजकीय गृह निवास अनाथ बच्चे जो है उनके लिए कोई फीस यहाँ पर नहीं रखी गई है। और उसके अलावा उत्तराखंड जो दिव्यांगजन है उनके लिए भी बाईस, उनके लिए बाईस कोई शुल्क नहीं है, केवल प्रोसेसिंग फीस है बाईस रुपया तीस पैसा, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ हमने जान ली है। अब फटाफट से हम देख लेते हैं इसमें जो है परीक्षा किस प्रकार से होगी। दोस्तों इसमें जो परीक्षा का स्वरूप होगा इसमें दो एग्जाम होने की संभावना है। वैसे आपका साक्षात्कार ही इसमें मुख्य है, ठीक है। जो इंटरव्यू होगा इंटरव्यू ही इसमें मुख्य है, लेकिन आपको एक चीज़ ये ध्यान रखना है, अगर मान लो इसमें ज़्यादा होते हैं ना बच्चे, अगर ज़्यादा होते हैं, अभ्यर्थी ज़्यादा होते हैं, तो उसके लिए फिर यहाँ पर एक स्क्रीनिंग परीक्षा होगी, ठीक है। स्क्रीनिंग परीक्षा होगी जो दो सौ अंकों की परीक्षा होगी, ठीक है, दो सौ अंकों की। उसके बाद इंटरव्यू होगा, जो स्क्रीनिंग परीक्षा पास करेगा वही इंटरव्यू में शामिल होगा, ये यहाँ पर कहा गया। अगर अभ्यर्थियों की संख्या ज़्यादा नहीं होती तो केवल इंटरव्यू ही यहाँ पर होगा। और इसका पूरा syllabus भी दिया है, ये वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षा होगी स्क्रीनिंग वाली, और उसका डिटेल syllabus भी इस वाली पीडीएफ में दिया है, आप लास्ट में देख लेना, ठीक है। आपको बता दूं साक्षात्कार में आपको सम्मिलित किया जाएगा। इससे पहले कि आपको क्या करना है, जितना भी आपने फॉर्म आवेदन पत्र में जो जो डॉक्यूमेंट वगैरह सारे भरे हैं, जो जो दावा कर रखा है आपके पास जो चीज़ें, उनका आप हार्ड कॉपी निकाल करके क्या करेंगे, इस फॉर्म के साथ संलग्न करके आप आयोग में यहाँ पर जमा करेंगे, ठीक है। अगर आपने वहाँ जमा करे हैं और सब कुछ स्थायी निवास प्रमाण, आरक्षण संबंधी, शैक्षिक अर्हता के प्रमाण पत्र वगैरह, ठीक है, शुल्क की रसीद वगैरह, तो सारी चीज़ें जब आपने उसमें टैग करके पीछे से लगा के भेज दी, वहाँ पर जमा करके कर दिए, उसके बाद उसका परीक्षण होगा, उसके बाद आपको साक्षात्कार के लिए इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अगर उसके पहले अगर ये परीक्षा होती है स्क्रीनिंग परीक्षा, तो फिर अलग बात है, इंटरव्यू के लिए तभी बुलाया जाएगा, ठीक है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, सारी चीज़ें आपको जो है कर लेनी है, तैयार कर लेनी है। और माइनस मार्किंग वगैरह सब होने वाली है स्क्रीनिंग परीक्षा अगर होती है तो, ठीक है, ऋणात्मक मार्क्स मार्क्स आपको दिया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर से अब और कुछ निकल कर नहीं आता है, वो आपको बता दिया हमने। अब आपको बता दूं यहाँ पर जो वस्तुनिष्ठ प्रकार की परीक्षा मैंने पहले कहा था कि दो सौ अंकों का होगा, अधिकतम दो सौ क्वेश्चन इसमें होंगे और तीन घंटे का समय आपको इसमें मिलने वाला है, ठीक है। और अगर बात करेंगे किस सब्जेक्ट से आएंगे तो फार्मास्यूटिकल साइंसेज से इसमें क्वेश्चन सारे पूछे जाएंगे। साक्षात्कार औषधि निरीक्षण ग्रेड टू के लिए सौ अंक का साक्षात्कार यहाँ पर होगा, इंटरव्यू जो मेन है, ठीक है।
तो सबसे मेन यही यहाँ पर को रहने वाला, ये आपका पूरा syllabus रहा साथियों। उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें क्लियर हो गई हैं, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं था इसमें बताने के लिए। फीस इंपॉर्टेंट होती है, पेपर का स्वरूप वगैरह, syllabus और बाकी इसके अलावा अंतिम date, first date, age group क्या मांगी गई, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, ठीक है, ये सारी चीज़ें, बस इतनी चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट थी वो आपको बता दी हैं। बाकी आपने भी इसका अध्ययन कर लिया होगा, बाकी लोग तक शेयर भी कर लो। हम मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, इसमें इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।